जिस उम्र में बच्चे ठीक से बोल भी नहीं पाते हैं उस उम्र में चिननी बेठी ने खमाल कर दिया और यहीं वज़ा है कि इंडिया बुक आफ रिकॉर्ड ने इस बच्ची को सम्मालित किया है और उसका नाम इंडिया बुक आफ रिकॉर्ड पे दर्च किया गया मूल रूप से कोरबा के मुकता अहरदी बाजार इलाके की रहने वाली रूदर सिंग राठोर इन दिनों मुंबाई में काम करते हैं वो वहाँ पर SBI बैंक में चीफ मैनेजर है रूद की पतनी ममता राठोर पेसे से टीचर है दोनों की डेड़ साल की बेटी अनाया है जिसने कामाल कर रखा है खास बात यह है कि अनाया पच्पन से ही चीजों को जल्दी समझने और सीखने लगी थी जिसका फायदा उसे अब मिल रहा है बताया गया कि इतनी चोटी से उमर में ही अनाया A, B, C, D, महिनों के नाम, दिनों के नाम, जान्वरों के नाम बोल लेती है और समझ भी लेती है बचों के रा caffeine भी अनाया बोल लेती है, कई तरह की काविता भी उसे आती है ममता ने बताया कि अनाया जब एक साल की हुई तो हमें पता चला कि वो काफी चीजों को जल्दी समझ लेती है हम उसे पहले टीवी पर चलने वाले कार्टून, रैम्स वगेरा नहीं देखने देते थे थोड़ा बहुत वो देखती थी और उसी से उसे काफी कुछ पता चलने लगा इसके बाद हमें समझ में आया और हमने खेल खेल में ये सब उसे बताना शरू किया जिससे उसने काफी जल्दी सीख लिया है इनने वा नाया टेबल सीख रही है बाडी पार्ट्स के बारे में भी उसे पता है ममता नहीं बताया कि हमें जब ये पता लगा कि मारी बच्ची जल्दी सब कुछ चीजों को पिक कर रही है तो हमने इंडिया बुक आफ रिकार्ड वालों से संपर किया इसके बाद उन्होंने अनाया का वीडियो देखा और फिर उसका नाम तर्च किया गया है अनाया के पिता रूतर कहते हैं कि हर बच्चा बच्चपन से स्पेशल होता है जरुध है तो उसे पहचानने की अनाया के बिक केस में ऐसा ही हुआ उन्होंने कहा कि बाकी बच्चों के लिए यही संदेश देंगे कि हर बच्चा बच्चपन से ही कुछ न कुछ जानना और समझना चाहता है जरुध है तो उसे पॉलिश करने की हमें ये तो अभी नहीं पता है कि अनाया बढ़ी होकर क्या बनेंगी पर हम चाहेंगे कि आगे जाकर देश का नाम और प्रदेश का नाम रॉशन करें बेरो रपोर्ट उराट्विटीफोर नियूस बढ़ी होकर अभी क्या बनेगी ये तो पता नहीं लेकिन जितने मतलब हम देख पा रहे हैं इसको बच्पन से इसकी टैलेंट इसकी हुनर काफी लोगों से आगे है और हम अच्छी उम्मीद करते हैं कि आगे जाके अपना हम तभी का नाम रॉशन करें हमारे देश का नाम रॉशन